नमस्कार, ESM Info Club में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में खास जो इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर करेंगे वह है ECHS का रिलेटेड बहुत बड़ा एक सुविधा आपको आ, मिलने जा रहा है, जो कि पहले से ही प्रोविज़न था पर लोगों को पता नहीं था, जिस वजह से लोग क्लेम नहीं कर रहे थे, पर अब आप क्लेम कर सकते हैं। देखिए, इसी चीज़ में जब आप ट्रीटमेंट कराने जाते हैं तो कई बार ऐसे होता है कि आपको उस शहर में ट्रीटमेंट नहीं मिल पाता है, तो आपको रेफ़र किया जाता है दूसरी जगह में, कहीं कमांड हॉस्पिटल में या बेस हॉस्पिटल में या फिर किसी प्राइवेट रेफरल हॉस्पिटल में। तो इस सिचुएशन में आपको एक शहर से दूसरा शहर जाने के लिए काफ़ी जो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस वो आपको बियर करना पड़ता है। जैसे कि मान लीजिए आपको, आप पटना में हैं और आपको कमांड हॉस्पिटल कलकत्ता में रेफ़र किया गया, तो पटना से कलकत्ता आना जाना इस सब के लिए काफ़ी खर्चे आपको बियर करना पड़ता है, आपका खुद का और आपके साथ जो आएंगे उनके लिए भी। तो इस संदर्भ में ECHS ने एक ऑर्डर पास किया जहाँ पे क्लियर गाइडलाइंस दिया हुआ है कि क्या-क्या सुविधा आपको मिलेगा, कैसे आप अप्लाई करेंगे। सो फ्रेंड्स, एक बार फिर देख लेते हैं कि आपको क्या सुविधा मिलेगा। देखिए, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको ESM Info Club का वेबसाइट है और Sainik Club का वेबसाइट है, इस वेबसाइट में उपलब्ध है, जो कि मैं स्क्रीन पे एक बार आपको दिखा देता हूँ। सो फ्रेंड्स, ये है ECHS ruling, patients will get travelling allowance now. Yes, यही है news. और यहाँ पे देखिए, जैसे कि रीजनल सेंटर ECHS Patna से ये इंफॉर्मेशन सर्कुलेट किया गया और क्लियरली बताया गया कि ट्रैवलिंग अलाउंस of the allowing following procedures will govern the government the movement of patient to referred clinics as per para 106 of SOP for online bill processing. Online bill processing ECHS का एक ऑलरेडी SOP है, जिसका पैरा नंबर 106 है, जिसमें ये उपलब्ध है और ये SOP आप पढ़ सकते हैं ECHS का ऑफिशियल वेबसाइट में जाके, जो कि यहाँ पे एक्सट्रैक्ट यहाँ पे दिया हुआ है कि उसका SOP में क्या लिखा हुआ है। देखिए, अकॉर्डिंग टू SOP अगर बेनिफिशियरी एक शहर से दूसरा शहर में ट्रैवल करता है ड्यू टू रेफरल और यहाँ पे आपका जो प्रेजेंट सिटी है उसमें आपको ECHS का फैसिलिटी नहीं मिल पा रहा है, तो इस सिचुएशन में आपके साथ अगर एक अटेंडेंट चाहिए, अटेंडेंट का भी सर्टिफिकेट चाहिए और आपका भी रेफरल डॉक्यूमेंट चाहिए, ये डॉक्यूमेंट दोनों लेके आप और जो भी बस या रेल का टिकट होगा इसको प्रोड्यूस करके आप क्लेम कर सकते हैं। देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए इसके लिए। यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो सजेस्ट किया गया, application form ECHS member, okay, ये एप्लीकेशन आपका जो ECHS member जिसके लिए है उनका जो भी डिटेल्स है सारे डिटेल्स फिलअप करके एप्लीकेशन आपको फॉर्म भरना पड़ेगा। दूसरा क्या है, photocopy of smart card ECHS registration slip. तीसरा है referral number of the polyclinic, name of place and name of place and hospital refer to, कहाँ पे आपको रेफर किया गया, कंटीजेंट बिल तो चाहिए चाहिए जो कि क्लेम का मेन डॉक्यूमेंट है, और बस का या फिर रेल का टिकट है। तो ये सारी डॉक्यूमेंट देके आप अप्लाई करेंगे तो आपका जो रियम्बर्समेंट हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये था इन्फॉर्मेशन। इसी तरह का बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको हर रोज़ मिलता है इस ESM Info Club और Sainik Info Club में, Sainik Club में, जो कि SPARSH रिलेटेड हो सकता है, OROP का हो सकता है, Govt Jobs का रिलेटेड है, CSD का रिलेटेड है, Pay Fixation का क्या प्रेजेंट स्टेटस है, ECHS का तो है ही। और आपका कोई क्वेरी है तो हम लाइव सेशन में आते हैं। आ, पहले तो हर संडे हम आते थे, पर आजकल पॉसिबल नहीं हो पा रहा है due to due to some administrative reason. तो आपको समय समय पर हम इंटीमेट करते रहेंगे। जब लाइव सेशन में आएंगे तो आप डायरेक्ट आप सवाल भी पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह का देखिए कितने सारे आर्टिकल्स, इसमें हज़ारों आर्टिकल्स डाला हुआ है due to related to information of exserviceman, आपका जो गवर्नमेंट वेलफेयर स्कीम्स है इसका रिलेटेड है। तो आप जुड़े रहिए हमारे साथ। इस उम्मीद के साथ फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।